जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूं बीएससी एग्रीकल्चर सिक्स सेमेस्टर का जो पेपर अभी हुआ है crop improvement second rabi crops का। आज डेट है पाँच अगस्त 2023 और ये मेरी पेपर सीरीज जो है बी है और इसको इसको आपको हल करके दिखाऊंगा कि कितने आंसर आपके सही रहे हैं और आपके जितने सही रहे हों वो कमेंट करके मुझे बताएं। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन इस सीरीज में दिया हुआ है कि भारत में गेहूं जीन की जीन बैंक कौन है, तो करनाल है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है आलू की गुणसूत्र संख्या कितनी होती है, तो आलू की गुणसूत्र संख्या अड़तालीस होती है। ऑप्शन इसमें ए वाला राइट रहेगा, टू एन बराबर फोर एक्स बराबर अड़तालीस। नेक्स्ट आता है आलू में परा परागण की प्रक्रिया है तो कैसी होती है आलू में, तो इसमें दोस्तों ऑप्शन होता है, ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आलू का पोलाइडी स्तर है, तो आलू का पोलाइडी स्तर जो होता है आलू टेट्रापोलाइड होगा, ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आलू में कौन सी प्रजनन विधि बहुतायत में प्रयोग में लाई जाती है, तो ये क्लोनन वरण, ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मटर के फूल होते हैं तो कैसे होते हैं, ये क्रिस्टोगैमस होते हैं, ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है क्रूसीफॉर्म पुष्प दलपुंज पाए जाते हैं तो किसमें, ये क्रूसीफॉर्म से पाए बिलोंग करते हैं, तो ऑप्शन सी डी वाला राइट रहेगा, सरसों में। नेक्स्ट आता है टमाटर का जो उत्पत्ति केंद्र है कौन सा है, तो टमाटर का जो होगा उत्पत्ति केंद्र वो उत्तरी अमेरिका होगा, कौन सा होगा, उत्तरी अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है टमाटर की गुणसूत्र संख्या है, तो टमाटर की गुणसूत्र संख्या कितनी होगी दोस्तों, तो ये गुणसूत्र संख्या जो होगी आपकी टू एन बराबर चौबीस होगी। और दोस्तों ऊपर का क्वेश्चन मैं फिर से रिपीट करना चाहता हूँ, आठ का टमाटर का उत्पत्ति केंद्र है तो कौन सा है, तो वो दोस्तों जो है वो आपका बी वाला राइट रहेगा, दक्षिणी अमेरिका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आर्जीमोन मैक्सिकाना एक आपत्तिजनक खरपतवार है, तो काहे का है ये, तो सरसों का है, ऑप्शन सी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है जब ए एफ वन का संकरण किसी पितृ से कराते हैं तो क्या होता है, तो इसे बैक क्रॉस कहते हैं, ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है गेहूं की प्रजातियां K S M L one three और K S L M eleven की जो है वो कैसी वैरायटी है, तो ये मल्टी लाइन है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तो ये जो है शिमला में है, ये क्वेश्चन मैंने पीडीएफ में डाला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पुष्प गेहूं का पुष्पक्रम है तो एक ऐसा है, ये कैपिटुलम होता है, ये बैक ईयर का जो पेपर था उससे आया है और बहुत सारे क्वेश्चन मेरे पीडीएफ से आए हुए हैं और वीडियो से आए हैं, तो इसलिए वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। और इस पीडीएफ के पेपर के बाद तुरंत ही अभी आ रही है अगली जो आपकी मैन्योर फर्टिलाइज़र का पेपर है उसकी पीडीएफ आ रही है और वीडियो आ रहा है, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। लाइकोपर्सिकॉन एस्कुलेंटम वैज्ञानिक नाम है तो किसका है, टमाटर का है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है पूसा अर्ली ड्वार्फ वेराइटी है तो किसकी है यह, तो ये मटर की है, ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है हेलेंथस एनस वैज्ञानिक नाम है तो किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ये सूरजमुखी का है, ऑप्शन डी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है टू एन बराबर टू एक्स बराबर चौंतीस, तो इसमें क्या होगा? तो ऑप्शन बी राइट रहेगा, सूरजमुखी। नेक्स्ट आता है B S H one is a hybrid of, तो ये काहे का हाइब्रिड है? तो ये दोस्तों जो हाइब्रिड है वो ये सूरजमुखी का हाइब्रिड है, तो इसमें राइट बी ऑप्शन रहेगा, सूरजमुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गेहूँ एक स्वपरागित फसल है निम्न के कारण, तो ये किसके कारण? तो इसमें क्लाइस्टोगैमी होगा, ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है टमाटर में मुख्य प्रजनन उद्देश्य है, तो ऑप्शन डी इसका राइट रहेगा। उच्च फसल उपज, उच्च फल गुणवत्ता, रोगों एवं कीटों के प्रति रोग रोधिता। नेक्स्ट आता है आलू के कंद रूपांतरण है, तो किसका है? तना का, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है अवरोधी विल्ट प्रजाति प्रजाति है तो किसकी? तो चना की है, ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था। नेक्स्ट आता है इरोसिक एसिड पाया जाता है तो किसमें पाया जाता है? तो ये सरसों में पाया जाता है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है एटलास छाछठ उच्च प्रोटीन का मुख्य स्रोत है तो गेहूँ का, तो ऑप्शन ए राइट रहेगा। और दोस्तों ये भी वीडियो में क्वेश्चन आया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गन्ने का कुल पोइसी है, तो ये भी क्वेश्चन डाला हुआ था मैंने। और सीरियल से मेरी पीडीएफ से बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। सेकेरम ऑफिसनेरम में गुणसूत्र होते हैं तो कितने? टू एन बराबर अस्सी होते हैं। दोस्तों ये भी मैंने क्वेश्चन बनाया था। नेक्स्ट आता है टमाटर का कुल है तो टमाटर सोलेनेसी से बिलोंग करता है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है क्लोन वरण का प्रयोग किया जाता है, तो ये दोनों में किया जाता है, आलू और गन्ना दोनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नरबंद लाइन को भी जाना जाता है, तो नरबंद जो होती है मेल स्टाइल लाइन होती है, ए लाइन होती है। नेक्स्ट आता है अच्छी फसल के लिए चने की बीज दर कितनी होती है, तो पचहत्तर से सौ के जी होती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ऑप्शन सी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है गेहूं के प्रमाणित बीज उत्पादन के लिए पृथक्करण दूरी तो कितनी रखेंगे, तो तीन मीटर रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गेहूं के बीज उत्पादन के लिए संशोधित बीज दर है तो कितनी है, तो इसके लिए आपकी राइट रहेगी, इसमें इसमें जो राइट रहेगी संशोधित बीज दर है, तो बीज उत्पादन आपको करना है तो ऑप्शन इसका बी वाला राइट रहेगा, पचासी से सौ के जी। नेक्स्ट आता है सूर्यमुखी में बीज उत्पादन के लिए ए लाइन का संकरण किया जाता है तो किससे किया जाता है, आर लाइन से किया जाता है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है सूरजमुखी में संकर बीज उत्पादन के लिए ए लाइन एवं आर लाइन का अनुपात रखा जाता है तो कितना रखा जाता है, तो ऑप्शन ए राइट रहेगा, तीन अनुपात एक। नेक्स्ट आता है पूसा जय किसान जो है वो किसकी वैरायटी है, तो पूसा जैन किसान जो है वो जो है आपकी वैरायटी है सरसों की वैरायटी है, तो ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित में से कौन सूर्यमुखी की प्रजाति है, तो ये मॉडर्न जो है सूरजमुखी की है, ऑप्शन सी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है फसल सुधार में किस नरबंधता का प्रयोग बहुतायत में होता है, तो ऑप्शन सी रहेगा सी जी एम एस। नेक्स्ट आता है निम्न में से किसे अनुरक्षक लाइन कहा जाता है, तो बी लाइन को कहा जाता है, मेंटेनर लाइन यही होती है, B line, option B right रहेगा। नेक्स्ट आता है इक्रीसेट स्थित है तो कहाँ पर है, तो ये हैदराबाद में था, तो ये भारत इसमें होगा। तो दोस्तों इसमें आ, मैंने ये भी क्वेश्चन डाला हुआ था। नेक्स्ट आता है पाइसम सटाइवम में गुणसूत्र होते हैं तो कितने होते हैं, तो चौदह होते हैं, तो ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सी राइट इसमें रहेगा। और सूरजमुखी का कुल का पौधा है तो कौन से कुल का पौधा है, तो इसमें राइट होगा एस्ट्रेसी का, ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था, ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है ड्यूरम गेहूँ का प्लाइडी स्तर क्या है, तो ड्यूरम गेहूँ का प्लाइडी स्तर जो है एलो टेट्रापोलाइड होगा, ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है सिसर एरेटिनम वैज्ञानिक नाम है तो किसका है, तो चने का है, ऑप्शन बी राइट रहेगा, ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है चने में गुणसूत्र संख्या होती है टू एन बराबर सोलह। दोस्तों ये भी मैंने क्वेश्चन अपनी वीडियो में डाला हुआ था, तो वो वीडियो से काफ़ी सारे क्वेश्चन आए हैं, तो वीडियो को देख कर ही जाइएगा और बताइएगा कि कितने नंबर का आपका सही हुआ है। नेक्स्ट आता है टिटकम एस्टियम के जीनोम है तो कौन, ए ए बी बी और डी डी, तो ऑप्शन डी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित में से कौन सी फसल रबी सीजन में उगाई जाती है, तो रबी सीजन में सभी उगाई जाती हैं, गेहूं, चना और सरसों सभी। नेक्स्ट आता है चिकपी को दूसरे नाम से भी जाना जाता है, तो किस नाम से भी जाना जाता है, तो इन्हें बंगाल ग्राम के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है चिकपी में बहुत बहुतायत में पाया जाता है, तो प्रोटीन पाया जाता है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है गेहूं में आधारी गुणसूत्र संख्या होती है तो कितनी होती है, तो इसमें सात होती है, ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है ब्रेस्का की चतुर्गुणित स्पीसीज की उत्पत्ति हुई है तो किससे हुई है, तो ये दोस्तों इसमें आंसर मुझे मिल नहीं पाया है, यदि हो तो आप कमेंट मुझे करें और मैं कमेंट को पिन कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है I I S R is located at, तो ये जो है Indian Institute of Sugar Cane Research, ये लखनऊ में स्थित है, ऑप्शन बी राइट रहेगा, ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था। नेक्स्ट आता है मटर में पुंकेसरों की संख्या, तो ये भी मैंने डाला था, नाइन प्लस वन होती है, डाइएडल्फस कंडीशन में ये होते हैं। नेक्स्ट आता है मटर को उगाया जाता है, तो मटर को रबी सीजन में उगाया जाता है दोस्तों, तो ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है मटर के फलों को कहा जाता है, तो मटर के फल जो होते हैं उन्हें पॉड कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है गेहूं की प्रजाति N N four P six और एन पी ट्वेल्व, तो ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था, ये प्योर लाइन सिलेक्शन की हैं, तो ऑप्शन ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है National Research Centre for Mustard है, तो ये भरतपुर में है, तो ये भी क्वेश्चन मैंने डाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सूरजमुखी में तेल परसेंट होता है, तो इसमें मैंने बताया था कि 45 से 50 परसेंट होता है, ये भी मैंने क्वेश्चन बनाया हुआ था, तो इसलिए वीडियो आप सारी देखकर जाइएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। आलू का उत्पत्ति केंद्र है, तो आलू का उत्पत्ति केंद्र पेरू भी दोस्तों होता है, तो इसमें दक्षिण अमेरिका पर है तो दक्षिण अमेरिका ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नॉरिंगटन बौना जीन है, तो नॉरिंगटन जो बौना जीन है किसका है, तो ये गेहूं का है, ऑप्शन ए राइट रहेगा। और मिलता हूँ अगला, अगला पेपर आपका मैन्योर फर्टिलाइजर एंड उसका है, तो उसका मैं पीडीएफ लेकर मिलता हूँ और अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय।